आग जलती है अंधेरे के लिए, आबला साज पे पड़ जाता है। Dil-e-Barbad को आबाद करेंगे कैसे?
मैं ये सोच रही हूँ कि हम तो यहाँ आ गए, लेकिन हमने तैयबा को तो कुछ बताया ही नहीं, वो हमारे बारे में क्या सोचेगी?
उसे जो सोचना है ना उसे सोचने दे। उस कमबख्त ने चोरी का इल्जाम लगाया था हम पे, याद नहीं है क्या तुझे? हम वहां कैसे रह सकते थे अब?
लेकिन अम्मा तुम ये तो सोचो कि मुश्किल वक्त में उसी ने हमारा साथ दिया था, उसने रहने के लिए छत दी थी। तुम ऐसा करो, उसे फोन करो।
वो मामा, I am sorry.
किस बात की सॉरी बेटा?
उस दिन वो मैंने आपसे काफी मिसबिहेव कर दिया, तो I am sorry.
ओह अच्छा, तो तुम्हें एहसास हो गया, मेरे लिए यही काफी है। मानूर, सब खैरियत तो है ना? कोई परेशानी वाली बात तो नहीं? और हसन से बात हुई थी तुम्हारी? बल्कि तुम्हें बताना तो मैं भूल ही गई कि मेरी बात हुई थी हसन से।
मेरी भी बस अभी बात हुई है शीज़ा बाजी।
अच्छा, सब ठीक तो है ना? कुछ कहा तो नहीं उसने?
नहीं, उन्होंने तो कुछ नहीं कहा। वैसे शीज़ा बाजी, आपको एक बात बतानी थी।
हाँ बोलो, क्या बात है?
वो जो हाजरा है ना शीज़ा बाजी, उसका शौहर नशा करता है।
हाँ, उसने एक बार मुझे भी बताया था, लेकिन अब क्या हो गया?
आज तो हद ही हो गई है, उसने हाजरा को बहुत मारा है।
क्या? लेकिन क्यों? इतनी बड़ी बात हो गई और हाजरा ने मुझे अब तक बताया भी नहीं।
बस वो शीज़ा बाजी आपसे थोड़ा सा डर रही थी, तो मैंने सोचा मैं ही आपको बता दूं।
इसमें डरने वाली कौन सी बात है? वो एक जालिम आदमी का जुल्म बर्दाश्त कर रही है। खैर छोड़ो, उससे तो मैं खुद बात कर लूंगी और उसके शोहर को तो मैं अच्छी तरह से देख लूंगी।
यहाँ सारी पतीलियां खाली पड़ी हैं और वो मैडम टीवी देख रही है। अभी बताती हूँ इसे।
ए मैडम, कभी इस तरह आराम से बैठ के घर में टीवी देखा भी है? बड़े मजे से टीवी देखा जा रहा है। मैं तुमसे बात कर रही हूँ, कान पे जूं भी रेंग रही है या नहीं?
ये क्या बदतमीजी है? टीवी क्यों बंद किया? नजर नहीं आ रहा था कि मैं टीवी देख रही हूँ?
हाँ, वो तो अच्छी तरह से दिखाई दे रहा है कि तुम टीवी देख रही हो। तुम्हें पता है किचन में क्या हुआ है? सारी पतीलियां खाली पड़ी हैं।
हाँ तो अगर खाली है तो जाके भर दो, सिंपल।
कल जब मैंने खाना बनाया था तब तो बड़े मजे मजे से बैठ के खाया था, और अब जब मेरी बारी आई है सारी पतीलियां खाली पड़ी हैं, क्या खाऊं मैं?
देखो, मुझे जब भूख लगी तो मैंने अपने लिए खाना बना के खा लिया, लेकिन तुम्हें सोने से फुर्सत नहीं मिलती, लिहाजा तुम भूखी हो। अगर तुम्हें बहुत भूख लगी तो जाके खुद बना क्यों नहीं लेती हो?
देखो, सुबह सुबह मेरा मूड खराब मत करो। तुम बहुत कोशिश करती हो मैं हर वक्त लड़ती रहूं। मेरे मुंह मत लगो, वरना ये थोबड़ा मैं ऐसा बिगाड़ूंगी ना, सारी जिंदगी याद रखोगी।
वालेकुम सलाम हसन, कैसे हो तुम?
शीज़ा मैडम मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। ये बताइए महानूर कैसी है?
अल्लाह का शुक्र है, मानूर भी बिल्कुल ठीक है। हसन, मुझे तुमसे कोई बात पूछनी थी।
जी जी बिल्कुल पूछिए।
हसन, तुम्हारा जो लोग पीछा कर रहे थे, क्या अब भी वो तुम्हें तलाश कर रहे हैं?
जब हम लोग निकले थे तब कुछ लोग हमारा बिल्कुल पीछा कर रहे थे, मगर जब से आपके घर पे हैं अल्लाह साईं का शुक्र है, ऐसी कोई बात नहीं है। मगर शीज़ा मैडम सब खैरियत तो है ना? आप ऐसा क्यों पूछ रही हैं?
हाँ हाँ, सब खैरियत है, कोई फिक्र करने वाली बात नहीं है। बस मैंने अपने घर के इर्द गिर्द कुछ मशकूक लोगों को देखा था, इसीलिए तुमसे कंफर्म कर रही थी। मेरा ख्याल है ये वही लोग हो सकते हैं जो मुझे धमकियां दे रहे थे।
पर शीज़ा मैडम हुआ क्या है, सब ठीक तो है ना? और मेरी महानूर तो ठीक है?
तुम फिक्र मत करो, महानूर बिल्कुल ठीक है, परेशानी वाली कोई बात नहीं है। लेकिन हसन प्लीज तुम महानूर से इस बात का बिल्कुल भी जिक्र मत करना, क्योंकि वो यहाँ अकेली है, तुम भी नहीं हो, तो वो कहीं परेशान ना हो जाए।
अब ठीक है शीज़ा मैडम, आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, मैं महानूर से इस बात का कोई जिक्र नहीं करूँगा।
ठीक है, तुम अपना बहुत ख्याल रखना। ओके, अल्लाह हाफिज।
जी बिल्कुल, अल्लाह हाफ़िज़।
सादत, सादत क्या बात है, आप इतने खामोश क्यों हुए हैं? आप मुझे प्लीज कुछ तो बताइए ना, आखिर हुआ क्या है? आप बहुत परेशान लग रहे हैं मुझे, बहुत टेंस लग रहे हैं, क्या मसला है?
क्या कर लोगी मसले का सुनकर?
सादत, मैं बीवी हूँ आपकी, आप जब तक मुझसे शेयर नहीं करेंगे मुझे किसी चीज़ का कैसे पता चलेगा? हो सकता है कि मैं आपके काम आ सकूं, आपको कोई एडवाइस दे सकूं, एटलीस्ट आपको मुझसे शेयर करनी चाहिए बात।
बात यह है कि ऑफिस में एक असाइनमेंट मुझे दी गई थी, उसमें थोड़ी बहुत करप्शन हो गई है, तो उसी सिलसिले में ऑफिस में इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं। मुझे खदशा है कि कहीं मेरी जॉब ना चली जाए।
अब ये तो बहुत बुरा हुआ, लेकिन आप परेशान मत हो, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। आपको जॉब से नहीं निकालेंगे, आप टेंस्ड मत हो।
कसूर तो मेरा नहीं है, लेकिन इसको सुपरवाइज मैं कर रहा था, तो अब मैं ही जिम्मेदार हूँ। अब देखो क्या होता है।
नहीं सादत, ऐसा कुछ भी नहीं होगा आपके साथ, अल्लाह ताला बेहतर करे, आपको कोई और जॉब मिल जाएगी।
जॉब का मिलना ही तो आजकल सबसे बड़ा मसला है।
2 घंटे से कमरे में घुसी हुई है। इसी तरह की बच्ची को सादत से बातों के अलावा और कोई काम नहीं है, और वो चींटी की तरह चिपकी रहती है उसके साथ। मगर कब तक, कब तक सिदरा, तेरा पत्ता तो मैं साफ करके रहूंगी। आज जितनी बातें तुमने सादत के साथ करनी है, मेरी अच्छी तरह से बुराई कर लो बैठ के, मगर ये मौका तुझे फिर नहीं मिलने का। और ये भूल जाना कि सादत तुझे कभी आकर मनाएगा भी। तू क्या समझती है सादत के कान भरने में कामयाब हो जाएगी? अरे ऐसा तो नब्बो कभी होने नहीं देगी। तुझे सादत के दिल से निकाल के ही रहूंगी। आज की रात ही है, कल से तो तुझे अपना पत्ता साफ करना ही होगा।
बाबा ने भी खूब काम दिखाया है। वाह बाबा जी वाह, आपके मुवक्किल बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं।
मुदस्सिर, तुमने बहुत अच्छा किया कि मेरी बात मान ली, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई।
मुझे तुम्हारा मेहमान बनने में कोई भी मुज़ायका नहीं है एजाज। बस मैं ये सोच रहा था कि मेरी वजह से आपकी फैमिली डिस्टर्ब ना हो।
हरगिज़ नहीं मुदस्सिर, ये बात मैंने तुम्हें पहले भी बताई थी कि तुम्हारे आने से किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और वैसे भी इस घर में अपने काम में सब मसरूफ़ रहते हैं।
वो तो ठीक है एजाज, मैंने तो होटल में बुकिंग भी करवा दी थी, लेकिन बस तुम्हारे कहने पे फिर कैंसिल करवा दी।
बहुत अच्छा किया मुदस्सिर, जब घर है तो होटल में रहने की क्या ज़रूरत है। और मैंने तुम्हारे इस घर में रहने के सारे बंदोबस्त करा दिए और तुम्हारा कमरा भी सेट करा दिया। तुम फ्रेश हो जाओ तो शाम में चाय पे हम डिस्कस करते हैं।
शर्मिंदा नहीं करी यार, मुझे पता है तुमने रूम तमाम तर सहूलियात से आरास्ता किया होगा, लेकिन एजाज मुझे एक बुरी आदत है थोड़ी सी, रात में अक्सर चाय पीने की।
<laughs> तुम बिल्कुल फिक्र मत करो मुदस्सिर, तुम्हें जब भी चाय पीनी हो तो मुझे बोल देना, तुमको चाय मिल जाएगी।
Thank you.
You are welcome. तुम फ्रेश हो जाओ।
कितनी बदतमीज है, पता भी था कि मैंने बाबा के पास जाना है, फिर भी नहीं आई। क्या करूं मैं, जमीला कितनी तेज निकली। उसे मैंने कहा भी था कि आज आ जाना, बाबा के पास जाना है, आई ही नहीं। कोई बात नहीं, मैं खुद ही चली जाऊंगी, अपने सादत के लिए ही जाना है ना मुझे। सिदरा के चुंगल से किसी ना किसी तरीके से बाबा ये पीछा छुड़वा ही दे। एक तो ये बाबा बहुत दूर रहते हैं, चलो जाना तो है ही। वैसे सिदरा चुड़ैल चंद दिन की मेहमान ही है तो इस घर में, फिर तेरी इस घर से हमेशा के लिए छुट्टी हो जाएगी।
अरे वाह, इतना सारा खाना किसके लिए?
मनोरी बीबी, आपको नहीं पता है जज साहब के दोस्त आए हुए हैं, उनके लिए बनाया है ये सब।
अच्छा, वो जिसके लिए गेस्ट रूम साफ हो रहा था।
हाँ जी, साहब ने मुझे बोला है उन्हें किसी किस्म की कोई कमी ना हो, जो चीज़ मांगे फ़ौरन कर दो।
अच्छा, लगता है कोई बहुत ही ख़ास दोस्त है।
हाँ जी, बहुत ख़ास हैं, क्योंकि साहब ने मुझे सख्ती से बोला है कि मैं उनके रूम में किसी को ना जाने दूँ और बार बार उन्हें किसी चीज़ का ना पूछूं जब तक वे वो खुद ना बोलें।
अच्छा अच्छा ठीक है, तुम्हें जो उन्होंने कहा है तुम वो करो, और हाँ अजान के रूम में जाओ, उसे भी खाना दे दो।
हाँ जी, बस मैं लेके जा रही हूँ।
सादत, देखिए मैंने आपके लिए बनाया है।
रख दो नीचे।
आपने तो देखा भी नहीं कि मैं आपके लिए क्या बना के लाई हूँ।
अरे नब्बो, नाश्ते का टाइम है तो नाश्ता ही लाई होगी ना, और क्या ला सकती हो तुम? काम कर रहा हूं, देख नहीं रही?
अभी तक मूड खराब है, नाराज हो मुझसे क्या?
मैं तुमसे क्यों नाराज होऊंगा? और वैसे भी मेरी क्या औकात है कि मैं नाराज हूं? अब तो वैसे भी मेरी नौकरी नहीं रही तो मेरी औकात भी नहीं रही। ऑफिस वालों ने जो किया सो किया, लेकिन तुम दोनों ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी।
सादत माफ कर दो ना मुझे, देखो नाराज ना हो ना मुझसे, मैं अपनी गलती मानती हूँ, मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए था ऐसे हालात में। अच्छा अब अपना मूड ठीक कर लेना। देखिए ना मैं आपके लिए कितना मजेदार हलवा बना के लाई हूँ।
तुमने खुद बनाया?
है तो मजे का।
हाँ भाई भांजे, क्या हो रहा है?
क्या होगा मामू, बोर हो रहा हूँ। एक आउटिंग प्लान की थी, वो भी मामा ने कैंसिल करा दी।
तो तुम क्यों उदास हो रहे हो? कोई मसला नहीं, कोई और प्लान बना लेते हैं।
प्लान मामा वो भी कैंसिल करा देंगे सिक्योरिटी इश्यूज की वजह से।
Do not underestimate your मामू। आजान, तुम बस प्लान बनाओ, ठीक है?
वाह, फिर तो मैं फ़ौरन तैयारी कर लेता हूँ और हम लोग सी साइड चलेंगे।
ठीक है, तुम प्लान बनाओ, मैं मामा से बात कर लेता हूँ और फिर चलते हैं।
और हम लोग फिशिंग भी करेंगे, ठीक है?
फिशिंग डन है, तुम बस तैयारी करो, ठीक है?
You are great मामू।
Thank you यार।
ये क्या कर रही हो? यूं अखबार खोल के? बहुत ज्यादा वक्त है तुम्हारे पास फारिग बैठने का।
अपने काम से ना काम रखा करो, और जब किसी चीज के बारे में मालूम ना हो तो खामोश ही रहा करो।
तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? मैं अंधी हूं, मुझे दिखाई कुछ नहीं देता। कामों से बचने के लिए तुम अखबार खोल के बैठ गई हो ताकि तुम्हें घर के काम ना करना पड़े।
मेरी बात सुनो तुम, मुझे कोई शौक नहीं है तुम्हारी तरह फालतू बैठे रहने का, समझी तुम? मुझे सादत ने कहा था कि मेरे लिए आज के अखबार में जॉब ढूंढना, तो इसलिए मैं ये सब कुछ कर रही हूँ।
ओए होए, बहुत पढ़ा लिखा समझती हो ना अपने आप को, ज़हीन, अकलमंद, दानिश।
बिल्कुल ठीक, वो तो मैं हूँ। एटलीस्ट मैं तुम्हारी तरह जाहिल और पागल नहीं हूँ। तभी सादत ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौंपी। सोचो, वो तुम्हें भी कह सकता था, लेकिन उसने मुझसे कहा।
मेरे मुंह मत लगो, समझी तुम? और जाकर वो हांडी बनाओ, बड़ी आई अखबार पढ़ने वाली।
फारिग है ये औरत।
माहनूर, तुमने उस दिन के वाक़े का जिक्र हसन से तो नहीं किया?
नहीं शीज़ा बाजी, मैंने हसन को कुछ भी नहीं बताया, और वैसे भी मुझे आपने मना किया था तो आपकी बात मैं कैसे टाल सकती हूँ।
बहुत अच्छा किया तुमने। मैं तुम्हारे और हसन की भलाई के लिए ही तो कह रही हूँ। हसन नहीं तो बहुत परेशान हो जाता। वैसे भी उसकी अब ट्रेनिंग खत्म होने वाली है। और तुम्हें पता है एक बात का,
नहीं शीज़ा बाजी, क्या बात?
हसन की जब ट्रेनिंग खत्म होगी तो उसको एक बड़ी कंपनी में बहुत अच्छी जॉब मिल सकती है। मैं भी यही सोच रही हूँ वो वापस आ जाए तो उसे एक अच्छी जॉब करवा दूँ।
ये तो बहुत खुशी की बात है शीज़ा बाजी।
और इससे बढ़कर एक और खुशी की बात भी है मेरे पास।
क्या?
इससे ज्यादा खुशी की बात यह है कि हसन कह रहा था जब वो वापस आएगा तो वो एक फ्लैट ले लेगा जिसमें तुम दोनों शिफ्ट हो जाओगे।
वाकई शीज़ा बाजी, हसन ने ऐसा कहा है?
हाँ, तुम्हारे हसन ने ऐसा ही कहा है। अब चलो शाबाश, जल्दी से अपनी पैकिंग शुरू करो, मुझसे दूर जाने के लिए तैयार हो जाओ।
शीज़ा बाजी, आपसे कैसे दूर जा सकती, ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। जी साहब, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ,
पैसों की अदायगी का क्या हुआ?
बस मैं कोशिश कर रहा हूँ, आप फिक्र नहीं करें, बहुत जल्दी आपकी सारी अदायगी कर दूंगा।
ये तो पिछले महीने से कई मरतबा सुन चुका हूँ, कोई नई बात करें।
आजकल हालात थोड़े ख़राब हैं, थोड़ा परेशान हूँ। मुझे बस एक महीना और दे दें, मैं आपके सारा हिसाब क्लियर कर दूंगा।
मुझे तो ऐसे कोई आसार नहीं दिख रहे। मेरा तो यही मशवरा है, जो मैं आपसे कह रहा हूँ आप वो करें। पहली फुर्सत में मकान खाली कर दें।
रात से दिन को निचोड़े कैसे, रास्ता पाँव से छोड़े कैसे, वक्त से बात गिरी टूट गई।